Sports bulletin. अवार्ड्स के लिए नामित होने पर सविता ने कहा, यह टीम वर्क का नतीजा है। सविता, जिन्होंने 2021 और 2022 में एफआईएच पुरस्कार जीते थे, उन्होंने कहा कि उनकी उपलब्धि टीम वर्क का परिणाम है। सविता ने कहा, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं लगातार दो वर्षों तक यह पुरस्कार जीतूँगा और अब तीसरी बार इसके करीब हूँ। मैं वास्तव में बहुत अच्छा महसूस कर रही हूँ। यह मेरे मेरे परिवार और मेरे साथियों के लिए भी गर्व का क्षण है। उन्होंने कहा, टीम खेल में कोई भी उपलब्धि व्यक्तिगत प्रयासों पर आधारित नहीं होती बल्कि टीम वर्क का परिणाम होती है। आपकी कड़ी मेहनत के लिए पहचाना जाना बहुत अच्छी बात है और यह पूरी टीम को प्रेरित करती है। शेन वॉटसन ने हेड और कमिंस की जमकर की तारीफ। अहमदाबाद में खेले गए विश्व कप के फाइनल में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को छह विकेट से हराकर छठी बार ट्रॉफी पर अपना कब्जा जमाया। इस जीत में ऑस्ट्रेलिया के हीरो रहे ट्रेविस हेड, जिन्हें प्लेयर ऑफ द मैच से भी नवाजा गया है। हेड ने पहले रोहित शर्मा का शानदार कैच लपका और भारतीय टीम को बड़ा झटका दिया। फिर शतकीय पारी खेलकर अपनी टीम की जीत पक्की की। ऑस्ट्रेलिया के छठे क्रिकेट विश्व कप खिताब के बाद आईसीसी रिव्यू पॉडकास्ट के नए एपिसोड में बोलते हुए वॉटसन ने शुरुआती बल्लेबाजों की निरंतर आक्रामकता की सराहना की। खराब फील्डिंग और बल्लेबाजी बनी भारत की दुश्मन। पूरा देश जिस जीत की उम्मीद कर रहा था, वो एक दर्दनाक हार में बदल गई। भारतीय खिलाड़ियों के आंखों में जो आंसू खुशी के देखने थे, वो गम के दिखे क्योंकि कंगारुओं ने फाइनल मुकाबले में बाजी मारी और भारत का ट्रॉफी जीतने का सपना तोड़ दिया। ऑस्ट्रेलिया के लिए सबसे सफल खिलाड़ी ट्रेविस हेड एक सौ सैंतीस रहे, जिन्होंने अपनी शतकीय पारी के दम पर भारत की हार की कहानी लिखी। उनकी शानदार बल्लेबाजी ने भारतीय गेंदबाजों को खूब छकाया। इस मुकाबले में चाहे बल्लेबाजी हो, गेंदबाजी हो या क्षेत्ररक्षण, ऑस्ट्रेलिया पूरी तरह से रोहित एंड कंपनी पर हावी थी। वहीं भारतीय टीम पिछड़ती नजर आई। मेजबान मिस्र को हराकर ईरान ने पुरुषों का सिटिंग वॉलीबॉल विश्व कप जीता। मिस्र ने शनिवार शाम को पहले सेट में मजबूत शुरुआत की, लेकिन ईरान ने जल्द ही बाजी पलटते हुए इसे अपने पक्ष में कर लिया और अगले दो सेटों में बढ़त बनाए रखी और मैच 25 से 21, 25 से 19, 25 से 17 से समाप्त किया। ईरान के मुख्य कोच हादी रेजाईगारकानी ने शिन्हुआ को बताया, यह एक बहुत अच्छा मैच था और मिस्र एक मजबूत प्रतिद्वंद्वी था।
ईरानी टीम अत्यधिक कुशल है और सभी खिलाड़ियों ने प्रशिक्षण में बहुत मेहनत की, इसलिए हम जीत को लेकर आश्वस्त थे। इस प्रकार ईरान ने टूर्नामेंट के दौरान जापान, अल्जीरिया, इराक, यूक्रेन और मिस्र के खिलाफ अपने सभी पाँच गेम सीधे सेटों में जीते। बी एन टी की खास पेशकश।